हेलो स्टूडेंट्स, देखिए SSC CGL 2024 के लिए जो प्रैक्टिस सीरीज हमने स्टार्ट की थी, आज हमारा सातवां दिन है। इसमें छह प्रैक्टिस सेट हम कंप्लीट कर चुके हैं और इन छह प्रैक्टिस सेट में से पांच प्रैक्टिस सेट मैंने आपको पूरा डिटेल से समझाया है, हर एक कंसेप्ट समझाया है, पूरे मैथ में जितने भी जो क्वेश्चंस आए हैं उनके साथ के साथ मैंने आपका रिवीजन करवा दिया है। तो अगर कोई नया स्टूडेंट इस क्लास को देख रहा है तो सबसे पहले शुरू की पांच क्लासेस देख लीजिए और इसके बाद में ही यहाँ पे स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जितने बेसिक कंसेप्ट थे, जितने जो कंसेप्ट थे वो सारे के सारे मैंने समझा दिए हैं। अब केवल और केवल हम EXAM APPROACH से कर रहे हैं कि आपको एग्जाम में कैसे लगाना है, क्वेश्चन को देखते ही कैसे सोल्व करते हैं। तो अगर इन चीज़ों को आप सीख लोगे और फिर मॉक टेस्ट में अप्लाई करोगे तो खुद ब खुद आपका जो प्री एग्जाम है वो तो क्लियर हो जाएगा, उसमें किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि सबसे ज़्यादा बड़ी दिक्कत होती है टाइम की, आपको टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता, पच्चीस सवालों को करने में कई बार आधे घंटे से ज़्यादा चला जाता है। और इन प्रैक्टिस सेट से मैं ये बताऊंगा आपको कि यहाँ से पच्चीस सवालों को आप पंद्रह से बीस मिनट में कैसे सोल्व करते हैं, वो तरीका मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो जितने भी ये प्रैक्टिस सेट होने वाले हैं, इन कंप्लीट इन प्रैक्टिस सेट को आप देख के चले जाओ, आपके खुद ब खुद यहाँ से पच्चीस जो क्वेश्चन है उसको आप पंद्रह से बीस मिनट में करना सीख जाओगे, साथ के साथ आपकी एक्यूरेसी है वो भी बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के हम सोल्व करते हैं। अगर कोई स्टूडेंट्स है वो अर्थमेटिक मेरे से कंप्लीट पढ़ना चाहता है तो इसका बैच अवेलेबल है और ये ऐप है, आपको ऐप डाउनलोड करना है Maths With Gajanand, जो अपने चैनल का नाम है उसी के नाम से आपको Play Store से ऐप का नाम मिल जाएगा और ऐप आपको डाउनलोड करना है। वहां पे अगर आप यूज ये कोड अप्लाई करोगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। डीआई के सवालों को हम बाद में करेंगे, केवल और केवल पहले जितने भी इजी सवाल हैं उनको हम करते हैं। पहले राउंड में इजी सवालों को, और जिनमें से मान लीजिए आपको एक दो सवाल नहीं आते उनको आप छोड़ दिया करो, और दूसरे राउंड में डीआई के सवाल को, और जो आपसे नहीं हुए हैं अच्छे लेवल का सवाल है उनको कर लिया करो, ठीक है। तो देखो पहला सवाल आपसे बोला गया है कि कौन सी संख्या जोड़ी जाए, वह कौन सी संख्या है जिसमें 460 के 20%, कोई भी एक संख्या है, मुझे नहीं पता कौन सी है, तो मैं क्या मान लेता हूं, अक्स मान लेता हूं कि वो जो संख्या है वो अक्स है। इसमें क्या जोड़ा जाए, इस संख्या में 460 के 20% को जोड़ने पर क्या होना चाहिए, जो योगफल है वो 920 का 70% हो जाना चाहिए। तो इस अक्स में 460 का 20% निकालना है तो परसेंट से तो दो जीरो हट गया और छियालीस का डबल ही कर दोगे, पैंतालीस द्वारा नब्बे होता है, दो और जोड़ देंगे तो बानवे हो गया। तो यहाँ से अक्स प्लस बानवे है, ये टोटल कितना होना चाहिए, इनका जो सम है वो 920 का 70% होना चाहिए। परसेंट से दो जीरो चला गया और यहाँ से सात से मल्टीप्लाई कर दोगे, सात दूनी चौदह और नौ सात तिरसठ और एक चौसठ बन गया। क्लियर है। तो छह सौ चौवालीस में से आपको क्या घटाना है, बानवे घटाना है, तो अक्स की वैल्यू कितनी आएगी, लास्ट में आपका दो आएगा और यहाँ से कितना आ जाएगा नौ और चार तेरह, ठीक है, नौ और चार तेरह, और ये हो गया आपके पास पाँच सौ। ये तो पाँच सौ बयालीस इस तरीके से कैसे हो रहा है, अच्छा चार में से घटाना ना आपको, तो ये हो गया आपके पास पाँच सौ बावन हो गया। और चार में से दो घटाएंगे दो बच गया, नौ घटाएंगे, चार में से नौ घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास पांच आ जाएगा, और यहां से कितना आ जाएगा पाँच सौ बावन हो गया। सिंपल सा सवाल था, अब देखो मैंने बोला है सिंप्लीफिकेशन का सवाल आएगा आपका, या तो एक सवाल पूछा जाएगा या दो सवाल पूछा जाएगा पच्चीस सवालों में से। और इस टाइप के सवालों को करने का डायरेक्ट तरीका क्या है, पहला ब्रैकेट, फिर क्या सोल्व करना है, ऑफ वाला, फिर डिवाइड वाला, और जहां पे प्लस और माइनस दिखे उसको एज it is रख दो, बाकी का सारा सोल्व कर दो। जैसे ये सवाल है देखो यहाँ पे ऑफ दिख रहा है तो चार तिया बारह, बारह को यहाँ फिर भाग दिख गया, बारह से डिवाइड करोगे बारह चौक अड़तालीस हो गया चार, चालीस में से चार घटाओगे कितना आ जाएगा, ये छत्तीस आ गया, ठीक है। यहाँ पे एक ब्रैकेट और है, बड़ा ब्रैकेट है, वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ये चेंज कर लेना इसमें, ये छत्तीस हो गया। फिर डिवाइड वाला है तो डिवाइड को अभी यहाँ पे एज it is रखते हैं क्योंकि ब्रैकेट को हमने सोल्व किया है, पहले ब्रैकेट को सोल्व कर रहा हूँ तो ब्रैकेट को सोल्व कर दिया। अब इस पूरे ब्रैकेट को सोल्व करना है, इसके अंदर जो भी चीजें हैं उसको कंप्लीट सोल्व करना है। तो देखो पहले इसको सोल्व किया ब्रैकेट को तो ये बन गया दस, यहाँ ऑफ बन रहा है तो ये बन गया सोलह, ठीक है, माइनस एज it is रह जाएगा, ये माइनस एज it is रह गया, प्लस का प्लस एज it is रह गया, और फोर है, यहाँ छह में से चार घटा दोगे तो दो बच जाएगा क्या से, प्लस यहाँ सोल्व करेंगे तो चार से चार चौक सोलह होगा, सोलह को चार से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे भी क्या बन जाएगा, चार बन जाएगा। ये ब्रैकेट सोल्व हो गया क्या, यहाँ पे सोल्व करेंगे तो कितना बन जाएगा, देखो दस और छह सोलह, सोलह में से सोलह गया, चार ही बचा यहाँ से, और ये ब्रैकेट चार है तो ये ब्रैकेट के ऊपर पूरा सोल्व करने पे चार आ गया, इसको मल्टीप्लाई करना है तीन से। अब ये गलती मत कर देना कि आप चार को तीन से मल्टीप्लाई करते रहो, वो गलत मत करना। यहाँ पे पहले भाग को सोल्व करेंगे तो चार से डिवाइड करोगे, चार नाम छत्तीस और नौ तीन सत्ताईस, आंसर आएगा सत्ताईस। अगर यहाँ से मल्टीप्लाई कर दिए तो बारह तिया छत्तीस, सॉरी चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, आंसर तीन आ जाना चाहिए था फिर तो, ठीक है। तो ये गलती मत करना, पहले ऑफ सोल्व करते हैं फिर यहाँ से डिवाइड वाले को सोल्व करते हैं। अगर ब्रैकेट दे रखा है तो पहले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे अपन, आंसर आ जाएगा इसका सत्ताईस आ गया। केवल और केवल आपको अभी देखना है कि कैसे सोल्व करते हैं बस, ठीक है। और एग्जाम में ध्यान रखना, जितना कम पेन लगाओगे उतना ही टाइम आपका बचने वाला है। देखो नेक्स्ट सवाल आपका बोला गया, ये भी सिंप्लीफिकेशन का ही है, सत्ताईस और यहाँ पे ये बन गया आठ, तो सत्ताईस और आठ कितना बन गया यहाँ से, ये हो गया पैंतीस इंटू बाईस बट्टे सात है, सात पंजे पैंतीस, बाईस पंजे एक सौ दस, यानी पूरा ब्रैकेट कितना आ गया, एक सौ दस हो गया क्या, बाईस पंजे एक सौ दस हो गया, ठीक है, इंटू इस ब्रैकेट को सोल्व करोगे तो ये हो गया छत्तीस, यहाँ हो गया आपके पास नौ और यहाँ हो गया सोलह, क्या ये हो गया क्या, प्लस और माइनस है, अगर सोलह घटाएंगे तो बीस हो गया, बीस में दो जो नौ जोड़ेंगे तो ये हो गया उनतीस। इसको डिवाइड करना है किससे, चौदह दूना अट्ठाईस और एक उनतीस, तो उनतीस डिवाइडेड बाई दो से डिवाइड करना है, उनतीस डिवाइडेड बाई दो है, पलट के दो है वो ऊपर चला जाएगा, उनतीस से उनतीस चला गया, एक सौ दस का डबल कर दो, आंसर आ गया कितना, दो सौ बीस आ गया। नेक्स्ट सवाल देखो, इस टाइप के जो सवाल हैं वो ट्रेंडिंग चल रहे हैं, नया क्वेश्चन जुड़ा है इस बार 2024 में, ये नया टाइप का सवाल पूछा गया, तो ध्यान रखना इस पे रिलेटेड जितने भी सवाल हैं वो आपको सारे कंप्लीट करके जाना है, इसके कंसेप्ट हैं वो भी आपको सारे सीख के जाना है, यानी लीनियर इक्वेशन आपको पूरी पढ़ के जानी है, इस पे बेस सवाल आने लग गए हैं। देखो क्या बोला गया है कि six x eight y minus forty eight है, ये इक्वल टू जीरो आपको एक इक्वेशन दे रखी है लीनियर इक्वेशन की। बोला है एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में जो अवरोधन की सबसे छोटी लंबाई बता दीजिए। यहाँ एक्सिस और वाई एक्सिस जो, जो काटते हैं, ठीक है, वो पॉइंट है, उनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बतानी है, ये पूछा गया है। तो अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊं तो किस तरीके से बनेगा, देखो यहाँ पे अगर मैं जीरो पुट कर दूं, यानी एक्स को अगर मैं जीरो पुट कर दूं तो वाई कितना आ गया, आठ छह अड़तालीस, तो ये आ जाएगा छह।
क्लियर है क्या? अगर मैं यहाँ से अक्ष को ज़ीरो कर दिया तो यहाँ से वाई कितना आ गया? ज़ीरो कोमा छः हो गया। और अगर वाई को ज़ीरो कर दो तो छः छः को, छः से डिवाइड कर दोगे अड़तालीस को तो कितना आ जाएगा यहाँ से? छः छः और छः अट्ठारह, ठीक है? अगर मैं यहाँ से वाई को ज़ीरो कर देता हूँ, ठीक है? तो अगर छः से डिवाइड करेंगे तो छः सात बयालीस तो छः आठ अड़तालीस तो यहाँ पे बन रहा है आ, किसको जिया किया है? हमने वाई को ज़ीरो कर दिया तो आठ कोमा ज़ीरो क्या आ गया? यहाँ पे आ गया क्या? ठीक है? तो यहाँ से इन दो पॉइंट से निकलकर ये रेखा जाएगी इस तरीके से, ये लाइन होगी, इस लाइन की इक्वेशन आपको दे रखी है। अब इसमें हमसे ये बोला गया है कि देखो ये एक्सिस पे काट दिया, ये वाई एक्सिस पे काट दिया, तो इन दोनों काटे के जो बिंदु हैं इनके बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगी? क्या ये डिस्टेंस ही होगी क्या? ये वाली डिस्टेंस हमसे पूछी गई है। और ये वाली डिस्टेंस देखो यहाँ पे कितनी है, ये आठ पे काट रहा है, यानी ये वाली डिस्टेंस आपकी आठ है और ये वाली डिस्टेंस कितनी है, ये वाली लंबाई कितनी है, छह है। तो छह आठ दस ट्रिपलेट हो गया क्या? छह आठ दस ट्रिपलेट हो गया, तो ये वाली लेंथ कितनी आ जाएगी, दस आ जाएगी। तो आपका पाइथागोरस थ्योरम से निकाल दोगे या ट्रिपलेट आपको पता है तो छह आठ दस का ट्रिपलेट हो गया। नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से टाइम एंड वर्क का सवाल है, बिल्कुल इजी वे में कर सकते हो बिना किसी यहाँ से बेसिक लगाए। ए और बी है वो एक साथ कार्य करते हुए किसी काम को पंद्रह दिन में और ए अकेला इस काम को अट्ठारह दिन में। ध्यान रखना अगर दो का दे दे भाई दोनों मिलकर इतने दिन में करते हैं और अकेला ए दिन में अकेला अकेला का दे दे आपको कि ए है वो अकेला इतने दिन में करता है, तो आप डायरेक्ट दूसरे वाले का निकाल सकते हो। कैसे? दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह इंटू अट्ठारह और दोनों का डिफरेंस कर दो तीन, और यहाँ से सोल्व कर देंगे तीन पंचे पंद्रह, अठारह पंचे नब्बे, आंसर आ गया नब्बे। ऐसे करोगे, ध्यान रखना ये ट्रिक। अब ये सवाल देखो सक्सेसिव का आ गया आपके पास कि पहले 40 परसेंट बढ़ा दिया गया, फिर बिक्री को 40 परसेंट कम कर दिया गया, ओवरऑल कितना इफेक्ट आया? A plus B plus A B by hundred से अगर बढ़ाया गया है तो प्लस में लिखोगे, अगर माइनस किया गया है तो सॉरी डिक्रीज किया गया है तो माइनस में लिखोगे। तो यही फॉर्मूला होता है सक्सेसिव का, और इसको माइंड में निकालने का आप डायरेक्ट तरीका सीख लो। डायरेक्ट क्या करना, देखो चालीस इसको बढ़ाया गया तो प्लस में, इसको घटाया गया तो माइनस में। चालीस माइनस पैंतालीस करोगे माइनस का पाँच आएगा, माइनस का पाँच आएगा। और फिर क्या करोगे, एक प्लस में एक माइनस में तो माइनस का आएगा, और यहाँ से चालीस इंटू पैंतालीस करोगे, पैंतालीस दुआ नब्बे, नब्बे दुआ एक सौ अस्सी, तो ये हो गया अट्ठारह सौ डिवाइडेड बाई सौ। फॉर्मूला कौन सा लगाया मैंने, A plus B plus A B by hundred, ठीक है। यहाँ पे एक प्लस में है एक माइनस में है, तो ये वाला प्लस में हो गया, ये माइनस में हो गया, और प्लस माइनस माइनस, तो ये बन गया आपका। अगर एक प्लस में हो एक माइनस में हो तो ये लगा गया, ठीक है। ये लिखना नहीं है आपको, ये केवल और केवल आपके माइंड में होना चाहिए। और ये फॉर्मूला जब लगाओगे सोल्व करेंगे तो जीरो से जीरो चला गया, अट्ठारह और पांच कितना आ गया, तेईस आ गया। इस टाइप के सवालों में फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, आप माइंड में भी कर सकते हो। चालीस माइनस पैंतालीस हो गया, पैंतालीस दुआ नब्बे, नब्बे दुआ एक सौ अस्सी, यानी जीरो जीरो कट जाएगा, अट्ठारह होगा, अट्ठारह और पाँच तेईस हो गया, आंसर आ गया। इस टाइप के सवालों में पेन लगाने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, इसी में टाइम आपका बचेगा। देखो फिर से यहाँ से सवाल पूछ लिया गया कि पंद्रह परसेंट और दस परसेंट बढ़ा जाता है, वस्तु का एकल मूल्य वृद्धि बराबर प्रतिशत बता दिया, सक्सेसिव हो गया, दोनों को बढ़ा दिया गया, पंद्रह और दस का सक्सेसिव निकाल दोगे तो पंद्रह और दस जोड़ोगे तो पच्चीस हो गया, और पंद्रह इंटू दस करोगे एक सौ पचास होगा, डिवाइडेड बाई सौ करेंगे वन पॉइंट फाइव होगा, पच्चीस और one point five twenty six point five आ गया आंसर।
दो संख्याएं हैं, उनका अनुपात दे रखा है तीन अनुपात पांच है। अगर पहली मात्रा है वो 155 है तो दूसरी वाली बता दीजिए, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो भाई 155 है वो पहली वाली है, यानी तीन यूनिट की वैल्यू है, और हमें क्या निकालना है, दूसरी वाली निकालनी है, इस पांच से मल्टीप्लाई कर दो। ये लिख दिया, आंसर आ जाएगा। सोल्व करेंगे, तीन पंजे पंद्रह, देखो लगभग इक्यावन बार चला गया, इक्यावन को पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो 250 और 250 से ज्यादा आंसर आएगा, 255 तो ऐसे ही हो गया और पॉइंट वो और ऊपर चला जाएगा तो आंसर आएगा 255 से ऊपर। सोल्व नहीं करेंगे, पूरा एग्जैक्ट सोल्व नहीं करेंगे इसको, ठीक है। देखो तीन पंजे पंद्रह, पचास बार चला गया ना, पचास से तीन से मल्टीप्लाई करोगे, तीन पंजे पंद्रह और तीन एकम तीन, तो पांच से मल्टीप्लाई करोगे ढाई सौ बनेगा ना यहाँ से, और पांच और एक्स्ट्रा है तो दो सौ पचपन बन गया, दो सौ पचपन से एक्स्ट्रा ही जाएगा आंसर, दो सौ पचपन से देखो एक ही ऊपर है, आंसर आ गया। इस तरीके से क्वेश्चन जब इजी आए तो उसको और भी शॉर्ट बनाना आपको, उसी में टाइम बचेगा, हार्ड क्वेश्चन में कभी टाइम नहीं बचेगा, उसमें तो वैसे भी टाइम ज्यादा लगने वाला है। तो जो इजी क्वेश्चन है, जो टाइम कम लग रहा है, उसमें और कम टाइम लगाओ आप, तभी टाइम बचा सकते हो। इस कंसेप्ट में मैंने बोला है कि ये फिक्स है, इस टाइप के सवाल आएंगे आपके, या तो पेरीमीटर का या एरिया का, हर एक शिफ्ट में पूछा जाता है और आने वाले शिफ्टों में पूछा जाएगा। देखो यहाँ से एबीसी और इनके एरिया का रेशियो दे रखा है, तो साइड का रेशियो क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर रूट कर देंगे तो तीन बटे दो हो गया, ये साइड का रेशियो आ गया। पूछा क्या है हमसे, हमसे पूछा गया है कि बीसी दे दिया, पीआर की लंबाई बताओ, तो पीआर कहाँ पे है, ये वाला पीआर, तो यहाँ चाहिए बीसी, तो बीसी आपको दे ही रखा है, यहाँ पे बराबर कर दो पंद्रह डिवाइडेड बाई पीआर, तीन पंजे पंद्रह और पांच दूनी दस, आंसर आ गया दस। बस इतना ही करना है आपको। अगर क्वेश्चन सोल्व करना भी है तो एक लाइन क्या एक छोटे से शब्दों में आंसर निकाल सकते हो आप। ये भी चीज मैं ज्यादा बता रहा हूँ यहाँ पे ऐसे सोल्व करके, अगर आप माइंड में करने की कोशिश करोगे तो यहाँ आपको तीन बटे दो लिखने की जरूरत है, तीन का गुना कितना है, पांच गुना है, तो इसका भी पांच गुना कर दो, आंसर आ जाएगा। ऐसे भी सोच सकते हैं अपन, लेकिन जब ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ना तब ये चीजें समझ में आती है। नेक्स्ट सवाल देखो, मैंने बोला सर्किल से बेस सवाल आता है और हमेशा टेंजेंट पे सवाल आएगा इसमें, ठीक है। टेंजेंट पे बेस आएगा क्वेश्चन, तो जितने भी टेंजेंट के थ्योरम हो सारे याद होने चाहिए। एक सर्किल आपको दे रखा है, बोला है सी है इसका, सी एक सर्किल है और ओ इसका सेंटर है, ओ इसका क्या है, सेंटर है, और पी है वो सी के, सी का बाह्य बिंदु है, तो पी को मैं यहाँ बोल देता हूँ कि पी इसका बाहरी बिंदु है। पी क्यू और पी आर है, दो टेंजेंट खींची जाती हैं इस तरीके से, ये पी क्यू और ये पी आर है, ये पी क्यू हो गया, ये पी आर हो गया। दो स्पर्श रेखाएं खींची जाती हैं, क्यू और आर को स्पर्श करती हैं, R O Q, R O Q, ये वाला एंगल आपको दे रखा है, ये पहले शिफ्ट में आ चुका है। अगर ये 110 है और मैंने क्या बताया, पूरा डिटेल से समझाया था कि इनका जो सम होगा हमेशा क्या होगा, ये 180 होता है इनका सम। तो अगर ये 110 है तो ये वाला एंगल क्या होगा, बाकी का बचा हुआ 70 डिग्री हो जाएगा क्या, यही आपसे पूछा गया है, आंसर आ गया 70 डिग्री। नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, अच्छे लेवल का सवाल है। क्या पूछा गया है हमसे देखो कि 60 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर बाहरी आयाम, बाहरी आयाम का मतलब लंबाई दे रखा है, ये लंबाई चौड़ाई ऊंचाई उनकी वो दे दिया लेंथ वगैरह, और वाला एक लोहे का बक्सा बनाया गया है जो एक सेंटीमीटर मोटी सीट से बनाया है, एक सेंटीमीटर मोटी सीट से बनाया हुआ है। यदि एक घन सेंटीमीटर, एक घन सेंटीमीटर का मतलब कि एक सेंटीमीटर क्यूब।
इसका जो ग्राम में जो होगा ना, वजन जो होगा वो पचास ग्राम होगा इसका, यानी एक सेंटीमीटर का पचास ग्राम होगा। हमसे पूछा गया है बक्से का वजन कितना है, तो अगर एक सेंटीमीटर क्यूब का पचास ग्राम है तो टोटल हम निकाल लें, और क्यूब किसको डिनोट कर रहा है, वॉल्यूम को डिनोट कर रहा है, यानी मैं टोटल वॉल्यूम निकाल लेता हूं, उसको पचास से मल्टीप्लाई, सॉरी पचास से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्राम में आ जाएगा क्या, तो वॉल्यूम निकालना मैं। अब वॉल्यूम जो निकालेंगे वो इस तरीके से तो होगा नहीं भाई, हम बाहरी बाहरी चीजों वाले को इसका वॉल्यूम निकाल दे, वो तो क्या है खोखला है एक तरीके से, भाई बक्सा है तो वो क्या होगा, बक्सा तो पूरा का पूरा खोखला ही होगा, उसकी केवल और केवल सीट से बनाया हुआ है तो वो सीट का वॉल्यूम निकालना आपको। यानी इस तरीके से बोलोगे भाई जैसे ये क्यूबोइड आपका, मैं इस तरीके से बोल देता हूं कि जैसे इसका बेस हो गया ये वाला, और ये आपने क्या कर दिया इसका इस तरीके से एक बक्सा बनाया हुआ है, ठीक, ये बक्सा है, ठीक है, नीचे से इसी तरीके से ये सीट है आपकी, ये क्या है आपकी, ये सीट है नीचे, नीचे ध्यान रखना ये सीट है मोटी, एक सेंटीमीटर मोटी सीट है। तो अगर मुझे इसका वॉल्यूम निकालना है तो क्या करेंगे भाई, ये बाहर ही आपको दे रखा है, ये साठ सेंटीमीटर लंबा है, ये चालीस सेंटीमीटर चौड़ा है, ये बीस सेंटीमीटर ऊंचा है। ये तो बाहरी आयाम दे रखे हैं, बाहरी बाहरी साइड वाले दे रखे हैं, लेकिन अंदर जैसे ही आप देखोगे भाई ये तो मोटा है, और जैसे एक एक सेंटीमीटर मोटा हो गया, यानी ये वाली पट्टी है वो एक सेंटीमीटर मोटी है, तो अंदर वाली साइड ये हो जाएगी, ये भी एक सेंटीमीटर मोटी है, तो यहां से एक सेंटीमीटर, यहां से एक सेंटीमीटर कम करेंगे तो जो अंदर वाली साइड आएगी इसकी वो क्या हो जाएगी, अट्ठारह हो जाएगी क्या। इसी तरीके से लंबाई साठ है तो इधर एक सेंटीमीटर मोटी चादर है, इधर एक सेंटीमीटर मोटर मोटी चादर है, तो बीच में कितना वॉल्यूम हो गया, बीच में जो साइड हो गई वो कितनी हो गई क्या, अट्ठावन हो गई क्या, ये अट्ठावन हो गई। इसी तरीके से ये देखोगे यहां से चालीस है तो ये कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा क्या। यानी अंदर वाले जो आयाम है ना, अंदर वाले जो आपकी लेंथ वगैरह होगी, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, वो अड़तीस अट्ठारह अट्ठावन होगी और बाहर वाली ये है। तो हमें इसका वॉल्यूम निकालना है, पूरे का वॉल्यूम नहीं निकालना, इस चादर चादर का निकालना। तो कैसे निकालेंगे भाई, बाहरी वॉल्यूम निकाल दे, उसमें से अंदर कितना वॉल्यूम है वो हटा दे, तो बाकी का जो बचा हुआ चादर का जो वॉल्यूम आ जाएगा वो आ जाएगा हमारे पास। तो वही चीज करते हैं अपन कि पहले तो टोटल का वॉल्यूम निकाल देते हैं। टोटल वॉल्यूम क्या होगा भाई, साठ इंटू चालीस इंटू बीस, क्या यही होगा क्या। इसमें से अंदर का वॉल्यूम हटा देते हैं, अंदर का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, साठ की जगह अट्ठावन हो जाएगा, दो दो कम कर दो, ये हो जाएगा आपका अड़तीस हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका अट्ठारह हो जाएगा। अब इसको सोल्व कर लो, यही वॉल्यूम हो जाएगा इस चादर का, कंप्लीट चादर का वॉल्यूम हो जाएगा, और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे पचास से, तो ग्राम में आपका आंसर आ जाएगा। क्या क्लियर है क्या यहाँ से? लेकिन कैलकुलेटिव है, क्वेश्चन को सोल्व करना ही पड़ेगा, इसमें कोई दूसरा अल्टरनेटिव तरीका नहीं है, ठीक है। तो छह का चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, तो ये हो गया आपके पास अड़तालीस हजार, अड़तालीस हजार सेंटीमीटर क्यूब आ गया, ठीक है। अगर इसको मल्टीप्लाई करोगे तो देखो यहां से कैसे मल्टीप्लाई करें इसको, अट्ठावन को अड़तीस से, या मैं यहाँ पे क्या कर लूँ, कॉमन लेके सोल्व कर दे इसको, या मैं चलो ठीक है यहाँ से एग्जैक्टली सोल्व कर देते हैं। अड़तीस को अट्ठावन से मल्टीप्लाई करना है, देखो आठ ट्वेंटी चौंसठ, मैंने तरीका बताया पहले भी, दोबारा सीख लेना यहाँ से। आठ को आठ से मल्टीप्लाई किया, आठ ट्वेंटी चौंसठ, चार आ गया, कैरी चला गया छः, फिर आठ आगे जाएगा, तीन इसका पीछा करेगा, तो आठ पंजे चालीस और आठ दिया चौबीस, चालीस और चौबीस जोड़ोगे तो चौंसठ, चौंसठ में छह जोड़ोगे तो कितना बन जाएगा, सत्तर बन जाएगा क्या, जीरो, कैरी चला गया सात। अब इस तीन और पांच को मल्टीप्लाई कर दो, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह में सात जोड़ोगे तो बाईस आ गया, क्या बाईस हो गया क्या, इंटू अट्ठारह भी करना है अभी, तो अठारह तिया चौवन, अठारह चौक बहत्तर हो गया, अठारह दूना छत्तीस, अठारह दूना छत्तीस और तीन जोड़ोगे तो क्या उनचालीस हो गया क्या, ये हो गया, यानी उनचालीस छह सौ बहत्तर है वो इसमें से घटा दोगे आप, उनचालीस छह सौ बहत्तर है वो इसमें से घटा दो, तो ये बच गया आठ, यहाँ पे नौ है तो दो हो गया, यहाँ पे नौ है तो ये तीन बच गया, यहाँ पे आ, कितना हो गया सात हो गया, और ये हो गया आठ, और ये हो गया तिरासी अट्ठाईस बच गया आपके पास, तिरासी अट्ठाईस। इसको पचास से और मल्टीप्लाई करना है, पचास से मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या है, इसका आधा करके डबल जीरो लगा देंगे तो चार दूनी आठ और यहाँ से एक, छह दूनी बारह, चार दूनी आठ और डबल जीरो। ये किस में आ गया, सेंटीमीटर क्यूब में आ गया, या बोल दीजिए ग्राम में आ गया, ग्राम में आ गया। आंसर किस में दे रखा है, केजी में दे रखा है, तो लास्ट तीन डिजिट हटा दो, ये आ गया आपका केजी में। अगर पॉइंट लगा दूं मैं तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये ही क्या बन जाएगा, केजी में बन जाएगा। अगर मैं पॉइंट लगा दूं तो, तो जो आंसर आ गया वो चार सौ सोलह पॉइंट चार ये आ गया। अगर यहाँ पे आप चीज़ों को ध्यान रखोगे कि अगर आपको एक तरीके नहीं आते हैं कैलकुलेशन वाले, तो ये सवाल कितना लेंथी बन जाएगा आपका। अगर मैं इसको बेसिक से सोल्व कर रहा हूं तो यही इतना टाइम लगेगा। और ध्यान रखना मेंसुरेशन के सवालों में कोई ट्रिक नहीं होती है, उसके कैलकुलेशन होती है और कैलकुलेशन आनी चाहिए। यहाँ पे मल्टीप्लाई करने वाला तरीका आना चाहिए। यहाँ पे देखो पचास से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो डायरेक्ट तरीका लगा दिया। अगर किसी स्टूडेंट्स को कुछ भी नहीं आता ना कैलकुलेशन में, एक छोटा सा सजेशन दे रहा हूं मैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी हुई है कैलकुलेशन पीडीएफ की, एक कैलकुलेशन पीडीएफ की आपको एक लिंक दे रखी हुई है जिसमें सारे Calculation Tricks हैं, वो आपको केवल और केवल रुपीज फोर्टी नाइन में मिल जाएंगे। बस उसको आप पढ़ लो कंप्लीट। ये जो तरीके हैं ना मैं जो कर रहा हूँ यहाँ पे पचास से मल्टीप्लाई करने का, इनको मल्टीप्लाई करने का, ये सारे तरीके उसमें पीडीएफ में मेंशन है। एक बार जरूर उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको कंप्लीट पढ़ लीजिए, कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएगी आपकी। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से, ये सवाल मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, सर्किल पे बेस्ड सवाल है, टेंजेंट पे सवाल है, इसमें पूछा गया कॉमन टेंजेंट, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, पूरा तीनों फॉर्मूले तीनों टाइप के सवाल बता दिए हैं। तो अगर कोई नया स्टूडेंट है उसको पता नहीं है, उसके लिए पहले वाली जितनी क्लासेस हैं उनको देख लीजिए आप, पूरे डिटेल से समझ में आएगा। अब देखो एग्जाम में कैसे करेंगे इस सवाल को, डायरेक्ट करना है। देखो सोलह और बीस क्या है, इसके डायमीटर है, तो रेडियस क्या होगी, क्या आठ और दस हो जाएगी क्या इनकी रेडियस, ठीक है। इनके बीच की डिस्टेंस भी हमें दे रखी है और कॉमन टेंजेंट की लेंथ पूछी गई है। फॉर्मूला क्या होता है कॉमन टेंजेंट का, बीच में जो सेंटर है उनके बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर और रेडियस के बीच का डिफरेंस का स्क्वायर, तो आठ और दो दस है, दस दो का डिफरेंस करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, और इसका क्या कर दोगे, रूट कर दोगे। क्या आंसर आ रहा है, क्या एक सौ पैंसठ आ गया क्या आंसर, बस इतना ही लिखना था आपको।
ठीक है, ये चीजें मैं समझा चुका हूं सारी चीजें। एक लंबवर्तीय बेलन है जिसकी लंबाई है वो, यानी लंबाई का मतलब क्या होता है भाई, देखो कभी भी ध्यान रखना, जो आपका सिलेंडर दे रखा होता है ना, अगर इस तरीके से होगा तो इसको लंबाई बोला जाएगा, अगर ये खड़ा रहेगा ऐसे इस तरीके से तो इसको हाइट बोला जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना, तो लंबाई से कंफ्यूज मत हो जाना। लंबाई का मतलब ही क्या है, हाइट ही दे रखा है। तो इसकी हाइट है ये आपको अड़सठ दे रखी है और इसका डायमीटर अट्ठाईस है, तो क्या रेडियस यहाँ पे इक्कीस कितनी हो गई, चौदह हो गई क्या, ये रेडियस चौदह हो गई। पूछा क्या है हमसे, इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, कर्व सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया के बीच में डिफरेंस कितना होगा। तो मुझे बताइए टोटल सरफेस एरिया तो क्या होता है, two pi r, r plus h, और कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, केवल टू पाई आर एच ही तो होता है। इनके बीच का डिफरेंस बताना है। क्या यहाँ से टू पाई आर कॉमन आ रहा है क्या, तो टू पाई आर तो बाहर कॉमन आ गया और यहाँ पे बच गया आर प्लस एच और माइनस एच, यही बचा आपके पास। क्लियर है। इसमें से अगर भी आर एच से एच काट दोगे तो क्या टू पाई आर स्क्वायर ही आ गया क्या, टू पाई आर स्क्वायर ही आ गया क्या यहाँ से, इनका डिफरेंस है। हमने पूरा सोल्व कर लिया, टू पाई आर स्क्वायर निकालना है और इसके लिए मैंने आपको टेबल ऑलरेडी बता दिया टू का टू, अगर रेडियस चौदह है तो उसका एरिया कितना होता है, अगर रेडियस चौदह हो तो इसका एरिया कितना होता है, तेरह छियासी होता है क्या, तेरह छियासी होता है। इसका डबल कर देंगे तो यहां से कितना आ जाना चाहिए, ये कुछ गलत हो गया क्या भाई, two pi r, r plus h करोगे और यहाँ पे टू पाई आर एच हो गया इसका कर्व सरफेस एरिया। इनके बीच का डिफरेंस निकालना है, टू पाई आर कॉमन आ गया तो आर प्लस एच बच गया, यहाँ पे एच बच गया, टू पाई आर स्क्वायर हो गया और यहाँ से चौदह है, अच्छा चौदह ही है ना, यहाँ से इक्कीस नहीं है, तो चौदह के लिए मैंने टेबल में क्या बताया छह सौ सोलह, तो दो इंटू छह सौ सोलह है, छह सौ सोलह है, इसका डबल कर दोगे सोलह दूना छह दूनी बारह और सोलह दूना बत्तीस, आंसर जो आएगा वो बारह सौ बत्तीस आ गया, आंसर ये हो गया। अब ये जरूरी था आपको समझना भाई, यहां से छह सौ सोलह मैंने कैसे लिख दिया, मैं यहाँ पे ना तो पाई, पाई की वैल्यू पुट कर रहा हूँ ना रेडियस की वैल्यू पुट कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं पुट कर रहा है, मैं केवल और केवल यहाँ से डायरेक्ट लिख दिया छह सौ सोलह। और ये चीजें मैं हर एक क्लास में समझा रहा हूँ आपको, वो टेबल याद करनी है। अगर रेडियस सात चौदह इक्कीस अट्ठाईस आपको दे रखी है बयालीस, तो उनका पेरीमीटर क्या होता है, उनका एरिया क्या होता है, वो अगर टेबल याद है तो इनकी कैलकुलेशन की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। बस थोड़ा सा बिलीव करो मेरे ऊपर, जो चीजें मैं बोल रहा हूँ कि इन चीजों को रट लो, बस उनको रट लो, अपने आप आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। अब ये सवाल अगर बेसिक से खुद करके देखो आप, ये दो मिनट से तीन मिनट ले लेगा आपका, क्योंकि पहले आप two pi r, r plus h की वैल्यू निकालोगे पूरा, यहाँ सोल्व करोगे, फिर यहाँ सोल्व करोगे, फिर डिफरेंस निकालोगे, तब आंसर आएगा। हमने ऑलरेडी इसको पूरा सोल्व कर लिया, फिर भी टू पाई आर स्क्वायर आ गया। टू पाई आर स्क्वायर की पाई आर स्क्वायर की वैल्यू हमें पता है, तो यहाँ पे किसमें की दिक्कत आ गई, तो छह सौ सोलह का डबल ही तो करना है, यानी मेनली आपको छह सौ सोलह का डबल करने में कितना टाइम लगेगा आपका, पांच से दस सेकंड बन जाएगा। जो सवाल दो मिनट का था वो मैंने आपको बीस सेकंड में बता दिया।
एक अर्धगोले का व्यास है वो बयालीस सेंटीमीटर है। एक होता ना, एक लड़का था, ठीक है, वो कमेंट कर रहा था इस तरीके से, जैसे मैंने इसको समझा दिया, समझाने में मैंने बोल दिया भाई तीन मिनट लगा दिए समझाने में। अब वो ढूंढ रहा है, वो बोल रहा है कि सर मैंने तो पूरी क्लासेस देख ली, आपने बीस सेकंड का तो कोई सवाल ही नहीं बताया। ठीक है भाई, बीस सेकंड में कैसे करता है? अरे बुद्धि के हीन, मैंने वो चीज़ समझाने के लिए आपको तो पाँच मिनट में बता दिया, पर उस पाँच मिनट में यही तो बताया कि बीस सेकंड में कैसे करना है और तीन मिनट में कैसे करना है, वही तो चीज़ समझा रहा हूँ मैं आपको। तो ये मत समझ लेना कि मैंने पाँच मिनट लगा दिए एक क्वेश्चन में और सर आपने तो बीस सेकंड में बोला था, बीस सेकंड दस सेकंड में बोल रहे हो, ठीक है। तो समझाना अलग बात है और यहाँ से बताना भाई आपको एग्जाम में कैसे लगाना है और वो कैसे करना है, उसमें टाइम लगता है आपको समझाने में, ठीक है। अगर मैं इसको बीस सेकंड में बता दूंगा, यहाँ पे सोल्व करके डायरेक्ट ही आंसर लिख दूंगा, मैं तो ऐसा कर दूंगा भाई दो सेकंड में आंसर आगे आगे बढ़ो फिर से, ठीक है। तो वैसे थोड़ी करेंगे अपन, मैं तो समझाना है, मेरा काम तो समझाना है कैसे करना है। अब देखो एक अर्धगोले का व्यास दे रखा है, अब बयालीस सेंटीमीटर दे रखा है, तो रेडियस क्या हो गई, इक्कीस हो गई क्या, ठीक है, ये रेडियस हो गई आपकी इक्कीस। अर्धगोले का आयतन बताना, आयतन क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, उसका आधा करोगे तो दो बटे तीन पाई आर क्यूब है, तो मैं इसको क्या लिख देता हूँ, pi r square into r. वापस से वो टेबल यूज आएगी, देखो सोल्व नहीं करेंगे अपन, two by three pi r square, अगर रेडियस इक्कीस हो तो पाई आर स्क्वायर कितना होता है, एरिया क्या होता है, क्या तेरह छियासी होता है क्या, इसका होता है तेरह छियासी, इसको रेडियस से और मल्टीप्लाई कर दो, इक्कीस से और कर दो ना, तो यहाँ पे पाई की वैल्यू पुट करनी है ना यहाँ पे रेडियस की वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। अगर सोल्व करोगे तो क्यूब निकालोगे और फिर अलग तरीका निकालना पड़ेगा, भाई कैलकुलेशन हो जाएगी, इक्कीस का क्यूब कौन करेगा, इक्कीस का क्यूब याद ही नहीं है आपको, तो फिर कैसे सोल्व करोगे, तीन सात इक्कीस, सात दूनी चौदह, चौछी गाड़ी चौरासी, यहाँ पे बन गया चौरासी, ये कैरी चला गया आठ, चौदह इंटू एक सौ बारह, एक सौ बारह और आठ जोड़ोगे एक सौ बीस, तो लास्ट में दो डिजिट है वो जीरो चार आना चाहिए, ये आंसर आ गया, बस हो गया आंसर ये। इसको पूरा सोल्व नहीं करेंगे कि अपने यहाँ पे कैलकुलेशन करके उन्नीस हज़ार चार सौ चार निकालने के लिए बैठेंगे, वो चीज़ नहीं करेंगे। लास्ट के दो डिजिट आगे जीरो चार है, एक ही ऑप्शन है जीरो चार वाला ऑप्शन आ गया आंसर। बस खुद पे विश्वास होना चाहिए कि जो चीज़ मैंने की है वो आंसर सही है। लास्ट के दो डिजिट जीरो चार आ रहे हैं तो आ रहे हैं, फिर ऑप्शन दिख गया तो फिर टिक करोगे, कंफ्यूजन में नहीं रहोगे कि हाँ जीरो चार है आगे गलत हो गया तो ठीक है, ये हमने कैलकुलेशन की वो गलत हो गई तो, तो खुद की कैलकुलेशन तो आपकी मजबूत होनी चाहिए, तभी विश्वास होगा आपको। और कैलकुलेशन मजबूती के लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एक त्रिभुज का परिमाप है, ये देखो नया सवाल है, अच्छा सवाल है, मतलब कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए बस। ये एक त्रिभुज का पेरीमीटर अगर छत्तीस इकाई है तो इसका एरिया है वो कितने से अधिक नहीं हो सकता, ठीक है, यानी मैक्सिमम एरिया किसका होता है वो आपको बताना, मैक्सिमम एरिया बताना है। तो हमेशा ध्यान रखना कोई भी आपको पेरीमीटर दे रखा हो तो सबसे जो ज्यादा होगा वो इक्विलेटरल ट्रायंगल का होगा। इक्विलेटरल का ट्रायंगल का एरिया निकालो, उससे ज्यादा किसी ट्रायंगल का एरिया नहीं होगा। आप चाहे पेरीमीटर से आप चेक भी करोगे, राइट एंगल का ट्रायंगल का चेक कर लो, यहाँ से स्केलन ट्रायंगल का यानी विषमबाहु त्रिभुज का और इक्विलेटरल ट्रायंगल का, अगर सेम पेरीमीटर के लिए चेक करोगे तो सबसे ज्यादा इसी का आएगा, तो इससे ज्यादा किसी ट्रायंगल का नहीं हो सकता। तो आपको क्या करना है इस टाइप के सवालों में इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया बता देना। तो देखो छत्तीस है यहाँ से पेरीमीटर, तो यहाँ से साइड क्या हो जाएगी आपके पास, बारह हो जाएगी क्या यहाँ से।
भाई तीन से डिवाइड कर दोगे बारह छत्तीस बारह हो गई, और रूट तीन बटे चार भुजा स्क्वायर तो होता है एरिया, तो रूट तीन बटे चार और बारह का स्क्वायर कर दोगे यानी बारह इंटू बारह, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस रूट तीन, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। एरिया है वो छत्तीस रूट तीन से ज़्यादा नहीं हो सकता। एक दुकानदार है, एक वस्तु का मूल्य है वो 125 150 अंकित करता है और उसे 25 परसेंट छूट पर बेचता है और फिर 2.5 2.5 का उपहार स्वरूप वो क्या कर देता है, उसको गिफ्ट दे देता है। यदि वह फिर भी 10 परसेंट का लाभ कमाता है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? बहुत अच्छा लेवल का सवाल है, अगर इसको बेसिक से करोगे ना तो टाइम लग सकता है, लेकिन इसका डायरेक्ट तरीका बताता हूं बिना किसी लेंथी तरीके के, ठीक है, डायरेक्ट कर सकते हैं अपन इसको, बस कैलकुलेशन में कम करेंगे, बाकी चीजें तो सेम ही रहेगी। देखो बोला गया है इसका मार्क प्राइस है, ये मार्क प्राइस है वो 150 है, ठीक है। इसने क्या किया, इस पे 25 परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। 25 परसेंट का अगर डिस्काउंट दिया तो बेचेगा कितने में, 25 परसेंट डिस्काउंट का मतलब सौ रुपये में से 25 कम कर दिया, यानी पिचहत्तर परसेंट में बेचेगा वो। तो इसका पिचहत्तर परसेंट निकालोगे, पिचहत्तर परसेंट निकालने का मतलब क्या होता है, पिचहत्तर परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है, तीन बटे चार ही तो होती ना, तो इसका तीन बटे चार निकाल दोगे तो सेलिंग प्राइस आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो 150 का तीन बटे चार निकाल दो पहला काम तो, और यहाँ से जैसे तीन बटे चार करोगे पंद्रह ते पैंतालीस, चार सौ पचास डिवाइडेड बाई क्या बन गया आपका, चार बन गया क्या, और यहाँ से सोल्व करेंगे तो चार एकम चार, चार एकम चार, चार दूनी आठ, और ये हो गया एक सौ बारह पॉइंट पाँच। यानी इसको एक सौ बारह पॉइंट पाँच में बेचा, लेकिन इसने क्या कर दिया, दो पॉइंट पचास का उपहार और दे दिया, यानी इतना और कम कर दिया एक तरीके से, तो इसमें से दो पॉइंट पाँच और कम कर दिया, तो ये बन गया एक सौ दस। क्या एक सौ दस बन गया क्या नया सेलिंग प्राइस, यानी ओरिजिनल जो सेलिंग प्राइस है ना इसका, यानी उसने बेचा कितने में है, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस वो 110 में बेचा है, और बोला है कि इस पे 10 परसेंट का प्रॉफिट होता है, तो क्या यहाँ से जो कॉस्ट प्राइस था वो 100 ही था क्या, भाई 100 से 10 परसेंट एक्स्ट्रा ही तो है 110, तो कॉस्ट प्राइस कितना है इसका, 100 ही तो है, बस आंसर आ गया। आपको मेथड में इसको पूरा सजाना नहीं है कि आप किस तरीके से लिख रहे हो, मैं किस तरीके से समझा रहा हूँ। आपको केवल और केवल एग्जाम में जो चीजें आपके दिमाग में आ रही है उसको कम से कम लिखना है, और जितना पॉसिबल हो सके उतने कम से कम शब्दों में आंसर आ जाना चाहिए, तभी टाइम बचेगा। नहीं तो आप एक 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 चीज को ऐसे लिखोगे ना, अच्छा ये कॉस्ट प्राइस है इसको मैं ये मानता हूँ, फिर मार्क प्राइस निकालेंगे, फिर सेलिंग प्राइस निकालेंगे, अच्छा इसमें हो गया, फिर यहाँ पे चेक करेंगे, फिर आगे सोल्व करोगे। इतना सजाने की जरूरत नहीं है, वहां पे कोई नहीं देखेगा, आपका आंसर देखेगा आंसर सही है या गलत है। ट्रिग्नोमेट्री के सवाल में हमेशा ध्यान रखना, ऑप्शन मेथड से कर सकते हो या फिर यहाँ से डायरेक्ट थीटा की वैल्यू पुट करके सोल्व कर सकते हो। टेन थीटा और कोट थीटा जब भी दे दे तो बस 45 डिग्री पुट करके चेक कर लिया करो, हर बार सेटिस्फाई कर जाएगा आपका। देखो 45 45 पे एक एक होता है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है दोबारा, यानी एक की वैल्यू कितनी है 45 डिग्री, यानी टेन ए और चाहे कोट ए हो वन वन पुट कर दो, जहां पे भी वन है, टेन ए और कोट ए है, तो ये वन हो गया, ये वन हो गया, तो one plus one plus six हो गया क्या, आंसर कितना आ गया, आठ आ गया। बेसिक पे जाएंगे नहीं अपन।
नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से, चोर पुलिस पे बेस्ड सवाल है, इसको एक लाइन में सवाल को आंसर कर सकते हो। देखो कैसे, एक पुलिसकर्मी है, वो सूचना मिली, चोर है वो 1.5 किलोमीटर की दूरी पर दूरी पर है और चोर कार से चलना स्टार्ट करता है। पुलिसकर्मी कार से उसका पीछा करता है। ये सब कहानी है एक तरीके से, बस आपको ये ध्यान रखना है, कम वाली स्पीड है वो चोर की होगी, ज्यादा वाली स्पीड पुलिस की होगी, और बीच में डिस्टेंस कितनी है 1.5 है। आंसर क्या पूछा, क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया कि पुलिस है वो चोर को कितनी दूरी पर पकड़ लेगा। कौन? पुलिस। कौन पकड़ रहा है? पुलिस। तो पुलिस के द्वारा तय की गई डिस्टेंस बतानी है, और ये मैंने पूरा कंसेप्ट आपको समझा दिया है। डिस्टेंस क्या होगी, बीच में डिस्टेंस कितनी है 1.5, रिलेटिव स्पीड कितनी है, डिफरेंस निकाल दो 30, और जिसकी डिस्टेंस निकालनी है उसकी स्पीड से मल्टीप्लाई कर दो। पुलिस वाले की पूछी यानी ज्यादा से मल्टीप्लाई करोगे 120 से, तीन चौक बारह, पंद्रह चौक साठ, आंसर आ गया छह। ये हो गया आंसर, ठीक है। इस तरीके से आप करोगे। इसका मैंने पूरा कंसेप्ट आपको समझा दिया है चोर पुलिस वाला। एक से जो पहली क्लास या दूसरी क्लास थी उसमें बेस सवाल आया था, मैंने पूरा डिटेल से समझाया। एक दुकानदार ने 115.20 में दो सौ अट्ठासी संतरे खरीदे हैं, कितने में? 115.20 में, ठीक है। ये तो इसका कॉस्ट प्राइस हो गया, बेचा कितने में वो चीज देख लेते अपन। उसने उनमें से 50 संतरे हैं वो 70 पैसे प्रति संतरे की दर से, यानी पांच सात पैंतीस, तो पैंतीस रुपए में उसने क्या कर दिए, 50 संतरे को तो बेच दिया, 50 संतरे को तो 35 रुपए में बेच दिया, ठीक है। और जो बाकी के संतरे हैं, यहाँ पे ये चीज नहीं है, ये इतना ही है कि इसके बाकी के जो संतरे हैं, से संतरे हैं वो छियालीस पॉइंट बीस रुपए में बेचे हैं, बस इतना ही लिख दो आप, क्योंकि हिंदी में गलत टाइप किया हुआ है, इंग्लिश में सही है। And the remaining eight forty six point two zero, तो इसको बेच दिया है फोर्टी सिक्स पॉइंट टू जीरो में। तो सेलिंग प्राइस ये है, कॉस्ट प्राइस ये है, तो बता दीजिए आप यहाँ से कितना हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह और ये हो गया चार और आठ, तो इक्यासी पॉइंट बीस रुपए में उसने बेच दिया, तो लॉस ही हुआ उसको। और लॉस कितने का हो गया, एक सौ पंद्रह में से एक सौ पंद्रह पॉइंट दो जीरो में से क्या कर दो आप, इक्यासी पॉइंट दो घटा दो, तो ये हो गया जीरो, ये हो गया चार और ये हो गया आठ और तीन ग्यारह, तो यहाँ से चौंतीस हो गया, चौंतीस रुपए का क्या हो गया, इसको लॉस हो गया, आंसर आ गया। एवरेज स्पीड का टाइम एंड डिस्टेंस में बोला है कि एवरेज स्पीड का सवाल है वो फिक्स है, आएगा इस टाइप का सवाल। और एवरेज स्पीड होती क्या है, total distance upon total time. Mithila है बस से 90 मिनट में, जैसे जैसे क्वेश्चन में बोला उसके अकॉर्डिंग लिखते जाओ, 50 किलोमीटर है उसके नीचे ही टाइम लिख दो, 90 मिनट लगते हैं इसको। फिर बोला है तय करती है, बस से उतर जाती है, 15 मिनट आराम कर जाती है, चली तो नहीं नहीं आ सकती, लेकिन टाइम तो लग गया 15 मिनट का, टाइम तो जोड़ना पड़ेगा टोटल। 35 मिनट में टैक्सी से 30 किलोमीटर और चल जाती है, तो 30 किलोमीटर और चल गई कितने मिनट में, 35 मिनट में, ठीक है। ये टोटल मिनट में टाइम आ गया, ये टोटल डिस्टेंस में डिस्टेंस हो गई। यही एवरेज स्पीड है, पाँच तीन आठ अस्सी डिवाइडेड बाई नौ और दस, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस मिनट है, इसको साठ से मल्टीप्लाई कर दो तो घंटे में आ जाएगा क्या, किलोमीटर पर ओवर में एवरेज स्पीड आ जाएगी। सोल्व करेंगे, जीरो से जीरो चला गया और यहाँ पे सात हो गया, ये चार हो गया, छचों का चौबीस, दो सौ चालीस डिवाइडेड बाई सात हो गया, सोल्व करेंगे सात दिया इक्कीस, इक्कीस और यहाँ तीन बचेगा, सात चौक अट्ठाईस, टू बाई सेवन हो गया। टू बाई सेवन का मतलब ये मैंने कैलकुलेशन भी समझा दी, one by seven, two by seven, three by seven, four by seven क्या होता है।
अगर ये आ जाए तो डायरेक्ट, ठीक है। अब मैं दोबारा नहीं बता रहा, आंसर आ जाएगा 34.20। इसीलिए बोल रहा हूं कि अगर कोई नया स्टूडेंट देख रहा है तो शुरू की पांच क्लासेस देख लीजिए, ये स्पीड कुछ भी नहीं लगेगी आपको, आप खुद ब खुद ही करना सीख जाओगे, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। देखो मैं क्या लिख रहा हूँ, टू एट कैसे आ गया, वो चीज़ बिना कैलकुलेशन किए कैसे लिख रहा हूँ, ये चीज़ें मैंने समझा दी है। ऋण की कुल राशि ज्ञात कीजिए जिसे दो सौ रुपये प्रति प्रत्येक की पांच बराबर किस्तों में। देखो इंस्टॉलमेंट वाला सवाल है, ये फिक्स है, ये पैटर्न वाला फिक्स है। अगर इसका दो तरीके हैं, एक तो फॉर्मूला वाला तरीका, एक डायरेक्ट तरीका। देखो फॉर्मूला वाला तरीका तो क्या होता है, जो हम किस्त निकालते हैं, जो इंस्टॉलमेंट निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है सौ into A divided by सौ into time plus rate into time T minus one divided by. अगर ये फॉर्मूला याद होता है तो आप फॉर्मूला याद कर लीजिए। यहाँ पे जो ए है ये क्या है, अमाउंट है कि उसका इंस्टॉलमेंट के बाद में जो ब्याज सहित उसको अमाउंट चुकाना है वो अमाउंट ही है। और हमसे इस सवाल में क्या पूछा गया है कि ऋण की ऋण की कुल राशि बतानी, यानी वो अमाउंट ही बताना, ये अमाउंट ही पूछा गया है। बाकी सब चीजें दे रखी है, दो सौ रुपये उसके किस्त दे रखी है, सौ इंटू ए निकालना है, सौ इंटू टाइम कितनी, पांच किस्तें हैं तो पाँच सौ हो गए यहाँ पे, प्लस रेट भी पाँच परसेंट ही है, टाइम भी पाँच परसेंट ही है, तो पाँच और चार डिवाइडेड बाई दो ये हो गया क्या, पाँच दो से डिवाइड करेंगे दो, पाँच दूनी दस, पचास, पाँच सौ पचास, और यहाँ से एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ गई ए इक्वल टू पाँच सौ पचास इंटू दो करोगे ग्यारह सौ आ गया। पहला तरीका फॉर्मूला वाला तरीका, क्या क्लियर है क्या से? फॉर्मूला याद करोगे आंसर आ जाएगा, बट फॉर्मूला याद ना हो तो फिर क्या करेंगे, फिर डायरेक्ट तरीका लगाएंगे। क्या लगाएंगे देखो, फिर बेसिक पे चलेंगे अपन। भाई वो क्या कर रहा है, दो सौ दो सौ रुपए की किस्तें भर रहा है, कितनी, पांच किस्तें भर रहा है, ठीक है। इस तरीके से उसने पांच किस्तें भरी हैं, कितना हो गया यहाँ से, हजार रुपए तो हो गया। क्या आंसर जो होगा हजार से ज्यादा होगा, सभी ऑप्शन हजार से ज्यादा ही है, ठीक है। पहले साल तो कोई किस्त नहीं, कोई भी इस पे इंस्टॉलमेंट सॉरी सिंपल इंटरेस्ट नहीं लगेगा। दूसरे साल के लिए इस पे क्या होगा, एक साल का इंटरेस्ट देगा, एक साल का इंटरेस्ट और जोड़ दो इसमें, दो सौ का पांच परसेंट निकालोगे कितना आ गया, दस रुपए। इस पे कितने साल का देगा, पिछले दो सालों का इंटरेस्ट देगा, तो यहाँ पे इसके डबल दे देगा बीस रुपए का। इस पे लास्ट तीन सालों का इंटरेस्ट देगा तो प्लस का तीस, इस पे लास्ट चार सालों का इंटरेस्ट देगा तो यहाँ पे चालीस रुपए। भाई दो सौ का चार सालों के लिए इंटरेस्ट निकालोगे पांच परसेंट की रेट से, तो एक्स्ट्रा कितना आ गया, चार तीन सात दो नौ और दस, तो हजार तो देगा ही और सौ रुपये और देगा, तो सौ रुपये ये हो गए, हजार रुपये ये हो गए, कितना आ गया यहाँ से ग्यारह सौ रुपये। तो टोटल उसने अमाउंट कितना दिया है उसको, ग्यारह सौ रुपये चुका दिए, ठीक है। ये आंसर हो गया, ये इसका डायरेक्ट तरीका है। फिर से डीआई का सवाल आ गया, लास्ट ही आ गया कि यहाँ से, ठीक है। अब डीआई के सवालों को कर लेते हैं। अब टाइम मैच कर लेना कितने मिनट लगे हैं, और जिस जो मैंने अपने भाषण दिए ना वो ज़्यादा आपको ज्ञान दिया, उसको ज्ञान को उठा देना कितना टाइम लगा है, ठीक।
वही टाइम आपको एग्जाम में लगने वाला है। नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से क्या बोला है कि डीडीआई का सवाल है पहला कि 2007 से 2012 एक्स्ट्रा चीजें आपको पढ़नी नहीं है, जो काम की चीजें बस वही पढ़नी है। और देखो ऊपर वाली चीजें हैं वो काम आए तो पढ़ेंगे, नहीं तो नहीं पढ़ेंगे। डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट करो कि 2007 से 2012 के दौरान मारुति द्वारा निर्मित किस प्रकार की कारें हैं वो न्यूनतम है। देखो मारुति के सभी कारें हैं, स्विफ्ट भी हैं, एस एक्स फोर हैं, जो एर्टिगा है, जेन जेन है, इको है, पता नहीं किस किस तरीके की कारें हैं, ठीक है, हम तो जानते नहीं है। तो यहाँ से ये बोला गया है और आपसे बोला गया 2007 से 2012 तक किसमें सबसे कम है, किसमें सबसे कम है, यानी सीधा सीधा आपसे बोला गया है इनका सम निकालो, इनका सम निकालो, इनका सम निकालो, इनका सब सम निकाल के मिनिमम वैल्यू बता दो। इनका सब का सम निकाल के क्या बताना आपको, मिनिमम वैल्यू बतानी है। क्या हम ये करेंगे क्या? अब एक नॉर्मल बच्चा होगा जो इस सवाल को करेगा, पांच सवाल बन गए इतनी देर में तो, ठीक है, अगर पांच पांच सेकंड के करोगे, इनको सबको जोड़ोगे टाइम तो लगेगा ही। तो ये नहीं करना आपको। देखो पहले ऑब्जर्वेशन लगा दो, अगर ऑब्जर्वेशन फेल हो जाता है फिर हम करेंगे। यहाँ पे सीधा सीधा आप देखोगे सभी यहाँ डिफरेंट डिफरेंट है, चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन कौन सा नहीं है, इसमें इको है और जेन है, इको स्विफ्ट भी है, ये वाला है, और यहाँ पे टोटल पांच है ना, ये वाला नहीं है एक ऑप्शन, तो ये तो चेक नहीं करना आपको, बाकी के चार चेक करना। देखो इसमें दो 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 दो, सभी में दो दो है, यानी दो सौ दो सौ दो सौ दो सौ, ये तो आएंगे ही। इसमें देखो दो सौ दो सौ दो सौ दो सौ और यहाँ पे सौ सौ है। इनमें देखो सौ सौ एक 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 है, और यहाँ पे कितना आ गया, एक दो और आ गया। यहाँ पे चेक करोगे एक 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 एक, सभी में एक एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे मिनिमम अगर आप देखोगे तो क्या आपको यहाँ पे जोड़ने की जरूरत है क्या? ये तो सबसे ज्यादा ही ज्यादा होगा, ये इससे कम हो सकता है या बराबर से होंगे, लेकिन ये तो नहीं होंगे, ये तो ऊपर की लिस्ट में आएंगे चार में से। इनमें और इनमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो 140, 150, 160, 100, ये सभी 150 से ज्यादा ही है, और ये सभी देखो 150 से सभी नीचे नीचे हैं, तो सबसे मिनिमम यही तो होगा। क्या इसको जोड़कर सोल्व करने की जरूरत थी क्या? देख के आंसर बता सकते थे, आंसर जो आएगा वो इक्वल आएगा इसमें। ये EXAM APPROACH होती है। मैं वो तरीका नहीं बता रहा कि इनको सभी को जोड़ के आप करो, मैं सॉल्यूशन प्रोवाइड नहीं कर रहा, आपको एग्जाम भी बता रहा हूँ एग्जाम में कैसे करना है, वो तरीका सिखा रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे आप ऑब्जर्वेशन से ही देख पाओगे बस सबसे मिनिमम कौन सा दिखाई दे रहा है, यही तो दिख रहा है जो सभी डेढ़ सौ डेढ़ सौ से कम है, ये सभी डेढ़ सौ डेढ़ सौ से ज्यादा है, ये केवल और केवल एक है जो डेढ़ सौ से सभी वैल्यू है वो कम है। तो अगर डेढ़ सौ से सभी वैल्यू कम है तो आंसर भी क्या होगा, यहाँ पे जो टोटल सम होगा वो मिनिमम ही होगा सभी से। ये हो गया आंसर। देखो ऐसे लगाते हैं अपन एग्जाम में, ऐसे पूरा सोल्व नहीं करते हैं अपन, हमें आंसर से मतलब है, आंसर चाहे कैसे भी आओ। नेक्स्ट सवाल देखो 2019, 2020 और 2021-22 में। अच्छा 2021-22 में सी प्रकार के टोटल उत्पादन और 2019-20 में मॉडल ए के कुल उत्पादन का कितना परसेंट है। अच्छा तो यहाँ पे आपको देखना है 21 और 22 में, 21-22 में, 21-22 में किसका देखना है, तो यहाँ पे आप चेक करोगे ये रहा, ठीक है, इस तरीके से देख लो। तो ये वाला ब्लू वाला क्या है, ए है, तो ए का ही बताना है या सी का, सी का बताना है यानी लास्ट वाला सी का। 2021 और 2022 में सम कितना होगा, देखो ये 6 है और ये है आपका 5, तो यहां से हो गया 11, तो सी का तो हो गया 11, ठीक। ये किसमें दे रखा है, ये लाख में दे रखा है, तो लाख में है 11 लाख हो गया। 2019-20 में, 19 और 20 में ए का कुल उत्पादन, तो ये 5 हो गया, ये आपका 4 हो गया, 5 और 4 9 हो गया, ग्यारह बटे नौ हो गया क्या, इसका परसेंटेज बता दो, ग्यारह बटे नौ। क्या इसको मैं सोल्व करूंगा कि ग्यारह बटे नौ इंटू सौ, मैं सोल्व नहीं करूंगा। यहां से वन बाई नाइन लिखा हुआ है, वन बाई नाइन का मतलब कितना होता है, ग्यारह पॉइंट समथिंग परसेंटेज आएगा। भाई एक बटे नौ का परसेंटेज वैल्यू क्या होता है, इसीलिए बोल रहा हूँ परसेंटेज की जितनी फ्रैक्शन से परसेंटेज और परसेंटेज से फ्रैक्शन वाली चीजें हैं वो याद होनी चाहिए आपकी, तभी कैलकुलेशन कर पाओगे। वन बाई नाइन लिखा हुआ है तो ग्यारह से एक बटे नौ होता है, ग्यारह पॉइंट ग्यारह इस तरीके से होता है। तो ग्यारह का स्क्वायर करोगे कितना आएगा, एक सौ इक्कीस। आंसर जो आएगा वो एक सौ इक्कीस से ज्यादा ही आएगा, एक ही ऑप्शन एक सौ इक्कीस से ज्यादा ही होगा आंसर। मैं सोल्व करने की जरूरत ही नहीं है आपको, केवल और केवल सम निकाला है, ग्यारह बटे नौ किया है, इंटू सौ करोगे इसको परसेंटेज निकालने के लिए, बट इसको ग्यारह सौ डिवाइडेड बाय नौ डिवाइड करके सोल्व नहीं करेंगे। एक बटे नौ का मतलब ग्यारह होता है, ग्यारह को ग्यारह से मल्टीप्लाई करोगे एक सौ इक्कीस से ज्यादा ही आएगा आंसर। ऐसे अप्रोक्सीमेशन लगा के सोल्व करेंगे। नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ से, एबीसीडी का दिया हुआ है, ए और ई द्वारा प्राप्त कुल लाभ है। ये अच्छा सवाल है, कैलकुलेटिव सवाल है। ए और ई द्वारा कुल लाभ में लगभग कितना हिस्सा है टोटल लाभ का। अच्छा, ए और ई का बताना है। इसमें दो ग्राफ आपको दे रखे हैं, ये तो दे रखा है टर्नओवर ऑफ कंपनी, कंपनी का टर्नओवर कितना कमाता है, सॉरी कितना उसको टर्नओवर यानी इनकम आई है उसके पास में, उसमें से प्रॉफिट का हिस्सा बता दिया भाई इतना इतना परसेंट उसको प्रॉफिट मिलता है। तो मुझे अगर प्रॉफिट निकालना है, ए और ई का अगर प्रॉफिट निकालना है तो यहां से देखेंगे पहले तो ए को कितना टर्नओवर हुआ, तो ए को मिला है तीस लाख यहां से, इस तीस लाख का प्रॉफिट कितना होगा उसको ए को, तो यहां से पच्चीस परसेंट, तो तीस का पच्चीस परसेंट निकालोगे पिचहत्तर, यानी सेवन पॉइंट लाख का, सेवन पॉइंट फाइव लाख का क्या हो गया यहाँ पे प्रॉफिट हो गया एक को। अगर मुझे सी का निकालना है, ई का निकालना है, तो ई का कैसे निकालेंगे भाई, ई का टर्नओवर कितना है साठ है और इसका प्रॉफिट परसेंटेज कितना है पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस की एक सौ पचास यानी पंद्रह, तो यहाँ से पंद्रह लाख का इसको क्या हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे ए और ई का तो आ गया, बट हमें पूछा गया टोटल जो प्रॉफिट है उसका कितना परसेंट है, तो टोटल प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे बाकी की जो वैल्यू है उनको भी निकालना पड़ेगा। तो यहाँ देखोगे बी का टर्नओवर कितना है चालीस लाख है और इस चालीस का पिचहत्तर परसेंट सेवन पॉइंट फाइव परसेंट निकालोगे तो चालीस का सेवन पॉइंट फाइव निकाल दो या सेवन पॉइंट फाइव का चालीस परसेंट निकाल दो, बात एक ही है। तो सेवन पॉइंट फाइव का डबल करोगे पंद्रह और पंद्रह दुआ तीस हो गया, तीन लाख हो गया यहाँ पे। तो यहाँ इसको प्रॉफिट हो गया तीन लाख का, ठीक है। सी में देखोगे बीस लाख का टर्नओवर हो रहा है, बीस लाख में से प्रॉफिट कितना है इसका पचास परसेंट का, यानी बीस लाख में से प्रॉफिट पचास परसेंट का, यानी आधा ही हो गया। अच्छा सॉरी बीस परसेंट का ना यहाँ से, कितने का है? बीस परसेंट का है। तो चालीस का, सॉरी, बीस का बीस परसेंट निकालना है तो बीस का बीस परसेंट कितना हो गया? चार लाख हो गया क्या? ठीक है। डी में चेक करोगे, डी का टर्नओवर पचास लाख है, प्रॉफिट कितना है? यहाँ से सेवन पॉइंट फाइव का है, तो पचास का सेवन पॉइंट फाइव निकाल दो या सेवन पॉइंट फाइव का पचास परसेंट निकाल दो, तो सेवन पॉइंट फाइव का आधा कितना होता है? तो साढ़े सैंतीस होता है। तो थ्री पॉइंट सेवन फाइव का क्या हो गया यहाँ पे? प्रॉफिट हो गया। ये लाख में आपका ध्यान रखना। ए और ई का टोटल प्रॉफिट कितना हो गया? सेवन पॉइंट फाइव और पंद्रह जोड़ोगे तो पंद्रह और सात बाईस पॉइंट पाँच, तो ये हो गया बाईस पॉइंट पाँच का ए और ई का प्रॉफिट। टोटल प्रॉफिट जोड़ोगे यहाँ पे सभी को जोड़ दो आप, पंद्रह और चार उन्नीस, बीस दो बाईस, बाईस और सात, बाईस और सात उनतीस, उनतीस और तीन जोड़ोगे उनतीस तीस बत्तीस, बत्तीस और इकतीस, इकतीस पॉइंट दो पाँच, इकतीस पॉइंट दो पाँच इंटू सौ, ये ए और ई का प्रॉफिट का परसेंटेज आएगा। इसको सोल्व करेंगे आंसर आ जाएगा, अप्रोक्सीमेशन में बताना लगभग लगभग कितना होगा। क्या यहाँ से इकतीस पॉइंट पच्चीस ही होगा क्या? पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस और तीन बाईस, बाईस और सात उनतीस, उनतीस और तीस दो बत्तीस, यहाँ तो बत्तीस तो ऐसे ही बन गया, तैंतीस पॉइंट दो पाँच बनेगा, तैंतीस पॉइंट दो पाँच ये बनेगा। ठीक है, अब मुझे बताओ यहाँ से इसको अगर सोल्व करना है, हमें अप्रोक्सीमेशन में बताना, पूरा एग्जैक्ट सोल्व करने की जरूरत नहीं है, तो हम ये बोल सकते हैं यहाँ पे लगभग कितना है, तैंतीस सौ तो ना भाई, वन बाई थर्टी थ्री है। अगर सौ से डिवाइड करते हैं तैंतीस को, तैंतीस से डिवाइड करते हैं सौ को, तो कितनी बार जाता है? लगभग तीन बार जाएगा। तो अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा तीन से थोड़ा सा कम जाएगा, तो यानी आंसर जो आएगा ना वो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, बाईस तिया छियासठ, तो छियासठ से ज्यादा ही आएगा आंसर, छियासठ से ज्यादा आएगा। देखो छियासठ से ज्यादा कौन सा है, तो छियासठ से ज्यादा एक ही ऑप्शन है सत्तर। यहाँ पे तो कोई वैसे भी लफड़ा भी नहीं है कि यहाँ से आप पॉइंट में देखना है अप्रोक्सीमेशन में, सत्तर अस्सी नब्बे इस तरीके से दे रखा है। तो अड़सठ जो आंसर आएगा ना वो देखो यहाँ से बाईस तिया छियासठ इस तरीके से, यानी जो आंसर आएगा ना वो छियासठ से तो ज्यादा ही आएगा आपका। तो छियासठ से ज्यादा का ऑप्शन कौन सा है, एक ही है, ये हो गया सत्तर वाला। तो आप खुद देखोगे जितने भी कैलकुलेटिव सवाल हैं उनमें आपको जरूरत ही नहीं है कैलकुलेशन करने की, आप अप्रोक्सीमेशन लगा के सोल्व कर सकते हो। अब ये जो सवाल लास्ट में आपको जो होमवर्क दिया था लास्ट क्लास में, क्या उसी टाइप का सवाल है क्या? इसमें केवल और केवल आपसे क्या पूछ लिया, कितने छात्रों ने कक्षा के औसत अंकों से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, और जो लास्ट क्लास में आया था क्वेश्चन वो औसत अंकों से कम वाला पूछा गया था। ठीक है, I hope आपने कर लिया होगा, लेकिन आपने कमेंट नहीं किया। आप पूरा वीडियोस देखा करो। वापस से बता देता हूँ, देखो ये अच्छा सवाल है इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि लास्ट शिफ्ट में भी आया था, इसमें भी आया, आने वाले एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। आपसे पूछा गया पहले तो ये देखना है कि इनका औसत अंक बताना है, और फिर ये बताना है कि औसत अंक से ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जो ज्यादा नंबर लेके आए हैं। इनका एवरेज कैसे निकालना है वही इंपॉर्टेंट है। एवरेज कैसे निकालना, देखो एक स्टूडेंट के पास में एक सौ पच्चीस नंबर आते हैं, तीन स्टूडेंट के पास में एक सौ तीस तीस नंबर आते हैं, दो स्टूडेंट के पास में एक सौ पैंतीस नंबर आते हैं। तो इन सभी का अगर अंक का निकालना है कि टोटल मार्क्स कितने हो गए, तो एक सौ पच्चीस इंटू एक करोगे एक सौ पच्चीस हो गया। इन सभी को जोड़ना पड़ेगा आपको, और इसका कोई डायरेक्ट तरीका नहीं है। एक सौ तीस को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो तेरह तिया उनचालीस हो गया, तेरह तिया उनचालीस हो गया, तो तीन सौ नब्बे हो गया। एक सौ पैंतीस को दो से मल्टीप्लाई करोगे तेरह दूना छब्बीस और सत्ताईस यानी दो सौ सत्तर बन गया।
140 को 8 से मल्टीप्लाई करोगे, चौदह इंटू एक सौ बारह हो गया, यानी 1120 हो गया क्या। 145 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे, इसका आधा करके जीरो कर देंगे, सात दूनी चौदह, दो दूनी चार और पाँच दूनी दस, क्या 725 बनेगा क्या? 725 बनेगा, इसे लिखेंगे 725। फिर यहाँ सोल्व करोगे, पंद्रह चौक साठ, छह सौ बन गया और इधर बन गया 160। इन सभी को जोड़ लो, टोटल मार्क्स आ जाएंगे आपके पास। तो जोड़ेंगे तो पाँच पाँच दस का जीरो, एक चला गया कैरी, नौ दस बारह सात उन्नीस, उन्नीस और दो इक्कीस, इक्कीस बाईस तेईस, तेईस और छः उनतीस, दो चला जाएगा कैरी, दो और एक तीन, तीन छः, छः दो आठ, आठ और एक नौ और एक दस, सोलह, सोलह और छः बाईस, बाईस और एक तेईस का तीन, दो चला गया, तैंतीस नब्बे क्या आ गया आपके पास, टोटल मार्क आ गया। ये टोटल मार्क्स है तैंतीस नंबर, तैंतीस नब्बे। एवरेज कितना होगा इनका भाई, टोटल मार्क्स है तैंतीस नब्बे डिवाइडेड बाई स्टूडेंट कितने हैं टोटल, तीन और एक चार, दो छः, छः और आठ चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस तेईस, तेईस और एक चौबीस, चौबीस स्टूडेंट है टोटल। चौबीस से डिवाइड कर दो इसको, तीन इंटू चौबीस एक एक तीन जीरो, आठ से डिवाइड करोगे एक बार चला गया, आठ तीन ग्यारह, आठ चौक बत्तीस, एक बच गया आठ, एक सौ इकतालीस पॉइंट समथिंग आएगा। एक सौ इकतालीस से ज़्यादा कितने हैं, ये तो एक सौ चालीस वाले हो गए, एक सौ चालीस नंबर वाले ज़्यादा हो गए, एक सौ चालीस तक है। एक सौ चालीस से ज़्यादा यानी एक सौ इकतालीस से ज़्यादा वाले कौन से हैं, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पचास, एक सौ साठ वाले सभी हैं। तो यहाँ पे इनका सम बता दो, पाँच चार नौ और एक दस, ये आ गया दस, आंसर दस हो जाएगा। लास्ट क्लास में जो क्वेश्चन आया था उसमें ये पूछा गया था जो एवरेज आया उससे कम वाला बताना था, ठीक है। तो ये टोटल 25 सवाल थे। इस तरीके से आपको एग्जाम में करना होगा, यही बेस्ट अप्रोच है, इसके अलावा कोई दूसरी अप्रोच नहीं होगी कि आप एग्जाम में डायरेक्ट कर पाओ, ठीक है। कुछ सवालों में आपको थॉट प्रोसेस लगानी होगी, कुछ सवालों में आपको अपने तरीके लगाने पड़ेंगे, कैलकुलेशन आपकी स्पीड होनी चाहिए बस। अगर कैलकुलेशन स्पीड नहीं है तो 25 सवालों में आपके 30 मिनट तो लगेंगे सवाल में। ये जो पेपर है कोई ईजी पेपर नहीं है कि आपका ईजी पेपर आ गया। इन 25 सवालों में से 4 सवाल तो आपके टीआई के आगे, 3 से 4 सवाल तो, 3 से 4 सवाल जो कैलकुलेटिव थे, 3 से 4 सवाल तो कैलकुलेटिव हैं, तो 8 सवाल तो ऐसे ही गए आपके पूरे के पूरे। तो 25 में से 8 के बच्चे कितने, 17, 2 मान लेते हैं आपको आया नहीं तो 15 सवाल तो आते हैं आपको। 15 सवालों को आप फर्स्ट राउंड में कर दो, 15 सवालों को आप फर्स्ट राउंड में करोगे तो मान लीजिए 10 मिनट में आपने कंप्लीट कर दिया, ठीक है। बाकी के बचे हुए जो सवाल हैं फिर आप उनमें 5 मिनट या 10 मिनट लगा दो तो 20 मिनट में हो जाएगा आपका पेपर। भाई 10 मिनट में आपने 15 क्वेश्चन को कर दिया, 10 मिनट और लगा दो आप, या फिर 15 मिनट और लगा दो। तो अगर हार्डेस्ट से हार्डेस्ट शिफ्ट भी आ गई तो 25 मिनट में तो आप 25 सवालों को कर पाओ, वो तरीका मैं बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। इनके पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही करते हैं, नेक्स्ट क्लास में करेंगे नेक्स्ट शिफ्ट फिर, ठीक है। और कंप्लीट वीडियोस देखा करो, तभी ये चीज़ें काम की लगेगी आपको। अगर आप छोटी छोटी चीज़ें 2-4 क्वेश्चन देखोगे, छोड़ दोगे क्वेश्चन को, तो फिर कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ना तो इधर के रहोगे ना इधर के रहोगे। मैं बोल रहा हूँ यहाँ से पूरी आप जितने भी सेट है उनको साथ में देखते चलो और मॉक टेस्ट देते रहो साथ ही साथ में। इनको देखो, मॉक टेस्ट दो, कैसे आपको अप्लाई करना है, कितना ही पढ़ लो लेकिन जब मॉक टेस्ट करोगे उसमें टाइम का खेल रहेगा।
जब टाइम ही नहीं बचेगा आपके पास तो कितना पढ़ लोगे आप, पढ़कर क्या भी कर लोगे ये बता दो आप। भाई चीज़ें याद ही नहीं है आपको और एग्जाम में करने का तरीका ही नहीं पता, आप टाइम पे टाइम लगा रहे हो। आपको क्वेश्चंस तो आते हैं 25 के 25 सवाल आते हैं, लेकिन आप लगा रहे हो टाइम 30 मिनट 35 मिनट लगा रहे हो, तो फिर कैसे होगा सिलेक्शन। टाइम जरूरी है आपको, कंसेप्ट से ज़्यादा टाइम जरूरी है। अगर आपके पास टाइम बच रहा है कि जैसे पच्चे-, आपने टोटल 100 क्वेश्चन कंप्लीट किए, आपके पास टाइम बच गया पूरा सोल्व करने के बाद में, 15 मिनट पहले आपने सोल्व कर दिया पूरे पेपर को, तो फिर आपको जरूरत है कंसेप्ट की, यानी जो क्वेश्चन नहीं आ रहे थे फिर उनके लिए आप एक्स्ट्रा पढ़ो, तब आपके नंबर इंक्रीज होंगे। लेकिन पहले अगर टाइम कम नहीं पड़ना चाहिए आपको मॉक टेस्ट में, बस वो जरूरी है आपका पहला काम वही करना है। फिर बाद में जो भी चीज़ें बची हुई है, जो हार्ड आपको क्वेश्चन करने होते हैं, मोर ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होती है, फिर बाद में करनी है आपको, पहले टाइम आपको बढ़ाना होगा। ठीक, तो आज की क्लास में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट क्लास में करेंगे नया शिफ्ट। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.